दोस्तों आप देख रहे हैं अभी तक की सबसे बड़ी और ताजी खबर एटी के न्यूस चैनल पर मुस्लिम देश में बन रहा अयोध्या जैसा भव्य मंदिर नरेंद्र मोदी करेंगे उद्गाटन जानिये खर्च समेत खास बातें रब मुलकों का ये पहला भव्य मंदिर बनकर तकरीबन तैयार हो गया है फरवरी में मंदिर का उद्गाटन किया जाएगा जिसमें दुनिया भर से लोग पहुंचेंगे नरेंदर मोदी को मंदिर के उधगाटन के लिए नियोता मिला है जिसे उन्होंने स्वीकार लिया है साथ ही UAE के भी बड़े नेता मंदिर के उधगाटन में आ सकते हैं दुबई से बड़ी खबर प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी 14 फरवरी को अब्बू धाबी में हिंदू मंदिर के उधगाटन समारोह में शामिल होंगे मंदिर का निर्मान कर रही संस्था BPS के स्वामी इश्वर चरण दास और स्वामी ब्रह्म बिहारी दास ने नरेंदर मोदी को मंदिर उधगाटन के लिए निमंतरन दिया था जिसे उन्होंने स्वीकार कर लिया है देख रहे हैं अभी तक की सबसे बड़ी और ताजी खबर AT के न्यूस चैनल पर हर वकक की नई और ताजी खबर के अपडेट के लिए हमारे चैनल को लाइक और सस्क्राइब कर दीजिए मुस्लिम देश संयुक्त अरब अमीरात यूएई पी राजधानी अबू धाबी में बन रहा ये पहला इतना बड़ा हिंदू मंदिर है ये अयोध्या के मंदिर की तरह काफी भव्य और शानदार है ये मंदिर करीब 25,000 वर्ग मीटर में बन रहा है और इसे भारतिये कारीगरों ने ही तराशा है भारत और यूएई को बीच सद्भाव के प्रतीक के तौर पर इस मंदिर का निर्मान हो रहा है इस मंदिर में कई खास बातें है साल 2015 में प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी यूएई की अपनी यात्रा पर गए थे तब इस मंदिर को लेकर चर्चा हुई थी जिसके लिए यूएई की सरकार ने आबुधाबी में मंदिर के लिए जमीन दान की थी दो साल बात 2017 में प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी के जरिये इस मंदिर की नीव रखी गई मंदिर के निर्मान में 50,000 से अधिक लोगों ने इंटे रखी हैं जिनमें भारत के विदेश मंत्री एस जय शंकर के अलावा अभिनेता संजय दत और अक्षय कुमार भी शामिल हैं पोचासन वासी अक्षर पुरुशोत्तम स्वामिना रायन संस्था बीए पीएस इस मंदिर के निर्मान का कामकाज देख रही है बीए पीएस एक ऐसी संस्था है जिसने दुनिया भर में 1800 से ज्यादा हिंदू मंदिरों का निर्मान किया है दिल्ली में अक्षर धाम मंदिर का निर्मान भी इसी संस्था ने किया है 108 फीट है अबू धाबी के मंदिर की उंचाई पश्चिम एशिया के इस सभा से बड़े हिंदू मंदिर को बनाने में वैदिक वास्तुकला का इस्तेमाल किया गया है मंदिर में की गई जटिल नकाशी और मूर्तियां भारत में भी बन कर तयार हुई है जिनको विशेश व्यवस्था कर मंदिर तक पहुँचाया गया है भारत के कई कारिगर अबू धाबी में भी मंदिर निर्मान में जुटे है इस मंदिर की उंचाई 108 फीट है जिसमें 40,000 क्यूबिक मीटर संगमरमर और 180,000 क्यूबिक मीटर बलुआ पत्थर लग रहा है इसके बनने में करीब 700 करोड रुपए खर्च हो रहे है मंदिर के निर्मान के लिए बड़ी संख्या में लोगों ने दान दिया है वही अब समय आ गया है मुस्लिम देश में बन रहा अयोध्या जैसा भव्यमंदिर नरेंद्र मोधी करेंगे उद्घाटन जानिये खर्च समेत खास बातें दोस्तों आप देख रहे हैं अभी तक की सबसे बड़ी और ताजी खबर AT के निउस चैनल पर हर वककत की नई और ताजी खबर के अपडेट के लिए हमारे चैनल को लाइक और सस्क्राइब कर दीजिए चैनल को प्यार और सपोर्ट करने के लिए आपको दिल से धन्यवाद